नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। तो काफ़ी लोगों की रिक्वेस्ट थी कि SaaraAkash पे भी वीडियोस बनाया जाए, तो हमने इस वीडियो को काफ़ी डिटेल में बनाने की कोशिश की है। I hope कि आप सबको ये वीडियो पसंद आए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe करें और प्रेस करें बेल आइकन ताकि आपको ऐसे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, तो सबसे पहले हम लोग सबके कैरेक्टर के रिलेशन को डिफाइन करेंगे, कौन किसका क्या लगता है। सबसे पहले बाबूजी हैं और अम्मा है, जो कि उनकी पत्नी है। इन लोग का कोई नाम नहीं है, इनको बाबूजी और अम्मा के नाम से बुलाया जाता है। और इनके चार बच्चे होते हैं, समर, अमर, धीरज और मुन्नी, जिसमें से सबसे बड़ा धीरज होता है, फिर समर होते हैं, फिर मुन्नी, फिर अमर। अच्छा, समर की एक पत्नी रहती है जिसका नाम है प्रभा, और उसका एक फ्रेंड है जिसका नाम है दिवाकर, और दिवाकर की पत्नी का नाम रहता है किरण। और धीरज की वाइफ जो होती हैं, मतलब समर की भाभी, वो उन्हें लाला जी करके बुलाती हैं। मतलब कहीं भी अगर लाला जी का जिक्र हो रहा है तो इसका मतलब वो समर को डिनोट होता है। दोस्तों शुरू करते हैं इस नॉवेल को। हम लोग एक एक पार्ट में अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे। चलिए फर्स्ट पार्ट शुरू करते हैं। बिना किसी ताल और लय के ढमाढम पीटती ढोलक और औरतों के गीतों के स्वर अचानक रुक गए। क्या हुआ पूछते हुए सारी औरतें, बच्चे, गली वाले जंगले और छज्जों पे से झांकने लगे। तो इसका मतलब ये है कि कहीं फंक्शन चल रहा होता है जिसमें ढोल नगाड़े सब बज रहे होते हैं, अचानक वो रुक जाते हैं और जितने भी औरतें, बच्चे ये सब होते हैं झांकने लगते हैं अपने अपने छतों पे से। और नीचे फाटक पर नाचते और ताली बजाते हिजड़े आए जियो जियो रे लल्ला का अलाप भूल कर ऊपर की ओर ताकने लगे। गली के पार ठीक हमारे घर के सामने सावल की बहू मिट्टी का तेल डालकर कोठरी में जलकर मर गई थी। किवाड़ तोड़ते तोड़ते लोग अंदर गए, लेकिन तब तक उसके प्राण पखेरु उड़ चुके थे, यानी कि वो तब तक मर चुकी थी। बड़ी चीख पुकार और भाग दौड़ मच गई। लाख समर अपने को विश्वास दिलाता था कि आज उसकी सुहागरात है, लेकिन उसे विश्वास नहीं होता था। इसका मतलब ये है कि जो समर रहता है उसको विश्वास नहीं होता कि उसकी शादी हो गई है और आज उसकी सुहागरात है। देश को साहसी और कर्मठ युवकों की जरूरत है का नारा देने वाला यह युवक भी अब चौपाया हो गया था। समर एक कर्मठ कार्यकर्ता है, वह दो हफ्तों से शाखा नहीं गया है और अपने साथियों से आग चुराता फिर रहा है। इसका मतलब ये है कि समर एक बहुत ही हार्ड वर्किंग पर्सन होता है और वो ऐसा ही सोचता है कि देश को ऐसे ही लोगों की ज़रूरत है। क्योंकि अब उसकी शादी हो चुकी है तो वो अपने आप को बहुत चौपाया फील करता है। मतलब यहाँ पे चौपाया का मीनिंग है चार पैरों वाला जानवर। तो समर अपने आप को एक जानवर जैसा महसूस करने लगता है।
और इसीलिए वो दो हफ़्ते से अपने दफ्तर नहीं गया था क्योंकि उसको शर्म आ रही होगी शायद, इसलिए। वह मंदिर की ओर जा रहा है, वहाँ बैठकर शांति का अनुभव करेगा। वह अपनी शादी के दृश्य को याद करेगा। वह एक निम्न मध्यम वर्गीय परिवार का दूसरा लड़का है। उसके संयुक्त परिवार में माता, पिता, विवाहित बड़ा भाई और दो छोटे भाई और एक विवाहित बहन है जो ससुराल के अत्याचारों से पीड़ित होकर अपने मायके में रह रही है। समर की एक छोटी बहन है मुन्नी, जो कि अपने ससुराल के अत्याचारों से अपने पीड़ित होकर अपने घर पे रह रही थी या अपने मायके में रह रही थी। वह एक लड़के से बचते हुए आगे बढ़ बढ़ा। वह सोचता है कि कैसा बोझिला प्रारंभ है जीवन का। वह अभी इंटर में पढ़ रहा है, उसके मन के खिलाफ शादी कर दी गई थी। वह मन में सोचता है कि कहीं भाग जाऊँ, न जाने किसको मेरे गले बाँध दिया गया है। बड़े भाई के विवाह को आठ साल हो गए। अम्मा और बाबूजी रोज यही मनौती मानते हैं कि कब मेरी शादी हो जाए। उसने अपनी डायरी में लिखा कि वह इतनी जल्दी अपनी हिम्मत नहीं हारेगा। और वो खुद से ही सवाल करता है कि वो इतने जल्दी हिम्मत क्यों हार जाता है भला। सभी के जीवन में परीक्षा के क्षण आते हैं, यह उसकी परीक्षा का क्षण है। राणा प्रताप और शिवाजी का रक्त उसकी धमनियों में है, उसने लजाना नहीं है। चूँकि ये शादी उसके मन के खिलाफ हुई रहती है तो वो इन सब चीज़ों को एक बोझ मानता है और साथ ही साथ सोचता है कि कहीं भाग जाए ताकि उससे उसे दिल को ठंडक पड़े। और ये सब सोचते सोचते ही वो अपनी डायरी निकालता है और उसमें लिखता है कि वो भला इतने जल्दी क्यों हार मान जाता है किसी चीज़ों से। सबकी ज़िंदगी में परीक्षा के क्षण आते हैं, शायद ये उसकी ज़िंदगी का क्षण हो। और भगवान से प्रार्थना करता है, मैं झुक ना जाऊँ, कहीं मैं हार न जाऊँ। कोई कहता, प्रभा यानी उसकी पत्नी दसवीं पास है, मैंने तो उसके हाथ के सिवा कुछ देखा ही नहीं, यानी आज तक उसके हाथ के सिवा उसने उसका चेहरा भी नहीं देखा। जो भी है, मुझे तो उससे कोई संबंध ही नहीं रखना। भाभी कहती हैं कि चेहरे पे हल्के हल्के चेचक की झाई है। खैर जो भी है, मुझे इन सबसे क्या लेना देना। वो मन ही मन अपने आप को सांत्वना देता रहता है कि मुझे इन सबसे क्या लेना देना, मैं तो अपने पढ़ाई पे ध्यान दे रहा हूँ। इसके बाद समर सोचता है कि वह अपनी नवविवाहित पत्नी यानी प्रभा से एकदम बात नहीं करेगा और उसे समझाएगा कि वह पहले अपनी शिक्षा पूरी करना चाहता है, फिर अचानक वह सोचता है कि उसे इन सब बातों के मोहजाल में नहीं फंसना है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा Part 1 खत्म होता है और इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि आते हैं और आ सकते हैं, आप लोग नोट कर लीजिए। वो है, आज किसी किसकी सुहागरात है? वह बाहर निकलकर दोस्तों से आग चुराता हुआ मंदिर की ओर, वह वहाँ का क्या दृश्य था? ये पहला क्वेश्चन है। और दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, प्रभा के बारे में समर को क्या विचार थे, वह उसे क्या समझाना चाहता था?
तो दोस्तों, ये थे कुछ दो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन इस पार्ट से रिलेटेड जो आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहे हैं। और अगर आपको इसके आंसर्स नहीं आ रहे हैं तो वीडियो को रिवाइंड करें, वापस से ध्यान से सुनें और फिर इसके आंसर्स ढूंढ लें। इसके बाद भी दोस्तों, अगर आप लोग को आंसर्स नहीं आ रहे हैं तो एक डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे जाएं, वहाँ पे आंसर्स रिटर्न में मिल जाएंगे, आपकी हेल्प हो जाएगी। तो अगर आपको Part 1 का ये वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को Subscribe करें और प्रेस करें बेल आइकन। ओके दोस्तों, तो चलते हैं Part 2 की तरफ। इस वीडियो में हम Part 2 भी कवर कर लेंगे। Part 2 शुरू करते हैं। वो कुछ ऐसे शुरू होता है। हल्के से धक्का देकर भाभी ने पीछे से केवाड़ बंद कर दिया तो समर कमरे में आ गया। उस समय प्रभा जंगले में सिर रखे खड़ी थी, जैसे खड़ी खड़ी सो गई हो। थोड़ी देर खड़े रहकर वह पलंग पर बैठ गया। इस समय उसका दिल धड़क रहा था। वह दूसरे लड़कों की तरह नहीं जो लड़कियों को न जाने क्या क्या समझते हैं। मन ही मन दोहराता रहा, नारी अंधकार है, नारी मोह है, नारी माया है। इस तरह स्टूल पर रखा पंखा झंझनाहट से अपनी उपस्थिति दर्ज करा रहा था। विवाह के अवसर पर बिजली पड़ोसी से उधार ली गई थी। समर के पलंग पर बैठने से ही प्रभा सिर उठा के उसे देखी। इस तरह फिर सिर खिड़की पर टिका दिया। वह बुद्धू की तरह पंखे को देखता रहा। धीरे से पलंग पर आड़ा ही लेट गया। अब समर अपने घर आ चुका था, रात हो चुकी थी, तो उसकी भाभी वहां पे खड़ी रहती हैं और वो भी दरवाजे पे खड़ा रहता है। उसकी भाभी उसको धक्का देकर अंदर कर देती हैं और बाहर से किवाड़ लगा देती हैं। और उस समय वो देखता है वहां खड़े खड़े कि प्रभा खिड़कियों पे अपना सर टिकाए खड़ी खड़ी सो रही हो, ऐसा उसे लगता है। वो थोड़ी देर खड़ा होकर प्रभा को देखता है और फिर पलंग पे बैठ जाता है। इस समय उसका दिल काफी धड़क रहा होता है और वो दूसरे लड़कों की तरह साधारण नहीं है जो लड़कियों के बारे में कुछ भी सोचते हों, और मन में दोहराता रहता है कि नारी अंधकार है, नारी मोह है, नारी माया है। इस समय जो स्टूल रखी रहती है वो एक सरसराहट की आवाज़ देती रहती है, जिसे पता चलता है कि कुछ चीज़ें आवाज़ आ रही हैं। मतलब कि जो स्टूल पे पंखा रहता है वो आवाज़ करता रहता है। फिर समर के बैठने पर प्रभा उसे थोड़ा सा देखती है और फिर अपना सिर खिड़कियों में टिका देती है। समर बुद्धू की तरह पंखे को ही देखता रह जाता है। धीरे से वहीं आड़ा लेट जाता है और समर को आशंका हो रही है कि उसके कठोरता पर शायद प्रभा फूट फूट कर रो उठेगी और उसके पैरों पर गिरकर अपना अपराध पूछेगी, पर ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। आधी रात बीत गई। उसे लगा कि वह यहाँ आया ही क्यों। समर के घर वाले तो बिना पढ़े लिखे और वह मैट्रिक पास। वह सोचने लगा कि वह झुकेगी नहीं, प्रभा शायद यह सोच रही होगी कि वो आएगा और उसे मनाकर पलंग पर बिठाएगा। तभी पहली बार समर का ध्यान उसकी आशिष्टता पर गया कि उसके आने पर नमस्कार, प्रणाम कुछ भी नहीं किया गया। और इन सबसे समर को अपना अपमान लगता है। तभी भी वो उसके मन में भाव आया कि जब वह चलेगा तो उसका हाथ या कुर्ते का छोर पकड़ लेगी, लेकिन उसने ऐसा कोई भाव नहीं दिखाया। समर ने किवाड़ खोले तो उसने सिर उठाकर उसे देखा, लेकिन रुका नहीं। वह सीढ़ियां चढ़कर खुली छत पर आ गया। चांदनी छिटक रही थी। अब देखना है कि वह इस अपमान का बदला किस प्रकार चुकाता है। इसी दिमागी उठक पटक से उसकी आंखें बुरी तरह डबडबा गई थी। पता नहीं किस तरह के, की लड़की को उसके गले मढ़ दिया गया है। कैसे चलेगी जिंदगी। और वो अपने मन में गहराई से सोचता है कि अभी उठे और बिना किसी से कहे सुने बाहर निकल पड़े तो कैसा रहेगा। कहीं चला जाए, बम्बई, कलकत्ता या हरिद्वार तो। सो दोस्तों, यहाँ पे Part 2 खत्म होता है। इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन मुझे बहुत इंपॉर्टेंट लग रहा है जो कि आप लोग नोट कर लीजिए, वो है अपनी सुहागरात का समय समर कैसे बिताता है। यह एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे शो हो रहा है। ट्राई करें कि इसका आंसर आप दे सकें। तो फिर भी अगर आपको रिटर्न में आंसर्स चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां जाएं और रिटर्न में आंसर्स को नोट कर लें। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो, आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो Subscribe करें हमारे चैनल को और प्रेस करें बेल आइकन ताकि आपको ऐसे ही वीडियो के नोटिफिकेशंस मिले सबसे पहले।